हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। एक नया iPhone आप अपने लिए लेके आए हो, iPhone 15 हो या फिर आने वाली बिग बिलियन डे सेल में शायद आप 14 लेके आए या कुछ भी लाया हो आपने प्रो मैक्स या 15 प्लस, तो जो भी फोन आपने लिया है उसमें डेटा ट्रांसफर करना बहुत जरूरी है। हो सकता है आपने फोन जो है एक्सचेंज में लिया हो, उस केस में आप क्या करेंगे, डेटा ट्रांसफर कैसे करेंगे, या हो सकता है आपने नया फोन लेके आ गए हो और उस पर आपको अपने पुराने iPhone का या फिर Android फोन का डेटा ट्रांसफर करना है। तो दोनों मेथड जो है कंप्लीटली फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप कर सकते हो ओल्ड फोन से न्यू फोन पे, यानी कि न्यू iPhone पे डेटा ट्रांसफर, और इसमें WhatsApp चैट भी आपके ट्रांसफर हो जाएंगे। तो किस तरीके से कर सकते हैं और क्या-क्या आपको प्रिकॉशंस लेना है कि आप कोई भी गलती ना करें और आपका डेटा लॉस नहीं हो, ये वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सारी वीडियो जो है ठीक से देख लेना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब पहला मेथड मैं आपको बताता हूं जहां पे आपने अपना पुराना iPhone जो है बेचकर नया iPhone लिया है। उसके लिए आपको पुराने iPhone पे पहले ये चीज कर लेनी है, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको आपके iPhone के सेटिंग में जाना है, सेटिंग के अंदर आपको जाना है जनरल में, जनरल में जाना है यहाँ पे सबसे नीचे ट्रांसफर और रीसेट iPhone में, और ये पुराने iPhone की बात हो रही है, कंफ्यूज मत होना। और यहाँ पे ऊपर लिखा है प्रिपेयर फॉर न्यू iPhone, तो गेट स्टार्टेड पे टैप कीजिए। यहाँ पे जो है आपको फ्री अनलिमिटेड iCloud बैकअप मिलेगा, तीन सौ जीबी इस फोन में भरा हुआ है, सारा कुछ बैकअप हो जाएगा। टर्न ऑन कर देना है आपको बैकअप और ट्रांसफर अगर आपने ऑफ रखा है तो, और यहाँ पे डन पे टैप करना है और अब आपका बैकअप बनना iCloud.com पे शुरू हो गया। और पहले ये यहाँ पे दिखाता था, लेकिन अभी iOS 17 में इसे अपडेट किया है, थोड़ी सी इसकी जगह चेंज हो गई है। आपको अपने एप्पल आईडी में जाना है, फिर iCloud पे टैप करना है और आप यहाँ पे iCloud बैकअप में जाएंगे तो यहाँ पे आपका बैकअप आपको नजर आएगा। अब डिपेंड करता है कि कितने जीबी का बैकअप है, उतना टाइम ये लगाएगा बैकअप होने में। जब तक बैकअप होता नहीं है तब तक इसको वाईफाई से कनेक्टेड रखो और तब तक आपका फोन आप बेचो मत। पुराने फोन का बैकअप आपका हो गया, नया फोन आप लेके आ गए, पुराना फोन आप बेच चुके हो। अब आपको नए फोन को बॉक्स में से बाहर निकालना है। ये स्क्रीन आपको नजर आ जाएगी हेलो वाली, जब उसको ऑन करेंगे आप स्वाइप अप करो, यहाँ से आपको सबसे पहले लैंग्वेज चूज करना है। लैंग्वेज के बाद आपको रीजन चूज करना है, तो आपका रीजन जो भी है, मतलब कंट्री जो भी है वो चूज करो। इंडिया चूज करता हूं मैं यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आइकन्स का साइज चूज करने के लिए बोलता है, डिफॉल्ट पे रख दो। यहाँ पे क्विक स्टार्ट का ऑप्शन है और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है आपको सेटअप विदाउट अनदर डिवाइस। तो अब आपके पास क्योंकि कोई डिवाइस नहीं है, आपके पास iPhone नहीं है, Android वालों को आगे बताऊंगा मैं। यहाँ पे सेटअप विदाउट अनदर डिवाइस पे टैप कर दो। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू करो, अपने वाईफाई से इसको कनेक्ट कर लो, घर का ऑफिस का, ये बहुत जरूरी है। उसके बाद आपका फोन एक्टिवेट हो जाएगा, इसकी इन्फॉर्मेशन एप्पल के सर्वर्स पे अपलोड हो जाएगी और वहां से आपकी वारंटी भी शुरू हो जाती है सेम डे से। जब तक ये एक्टिवेट होता है आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि आपकी जो वारंटी होती है अगर गलत दिखा रही है तो जहां से आपने फोन लिया है वहां से आपको एक बिल मिला होगा, एप्पल कस्टमर केयर को कॉल करके बिल का फोटो उनको भेजना होता है और आपका वारंटी सही दिखाता है। फिर उसके बाद डेटा प्राइवेसी पे कंटिन्यू कर लो। यहाँ पे सेटअप फॉर माई सेल्फ या फिर फॉर माई चाइल्ड है तो अपने आप के लिए कर लो इसको। फेस आईडी को आप बाद में सेटअप कर सकते हैं, पासकोड भी जो है आप बाद में कर सकते हैं, तो पासकोड ऑप्शन टाइप करो और डोंट यूज पासकोड पे टैप कर दो, क्योंकि अभी हमको डेटा रिस्टोर करना है यहाँ पे। उसके बाद डोंट यूज बैकअप पे ट्रांसफर कर लो। उसके बाद नेक्स्ट स्क्रीन पे आप transfer your apps and data पे आ जाएंगे। यहीं से जो है सारा खेल शुरू होता है। अगर आपने iCloud बैकअप बनाया जैसे मैंने आपको बताया था तो यहाँ पे आपको टैप करना है और Android वालों के लिए बाद में बताऊंगा मैं कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चूज कर लेते हैं फ्रॉम iCloud बैकअप। अब यहाँ पे अपने एप्पल आईडी से साइन इन कर लो। एप्पल आईडी पासवर्ड साइन करने के बाद यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री कर लो और यहाँ पे ये नया इंटरफेस आ जाएगा iOS 17 वाले iPhone का। कितना खूबसूरत लग रहा है, अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि iCloud में आपके फोटोज है, आपकी फाइल्स है, सब कुछ आ जाएगा अगर आपने बैकअप बनाया तो। उसके बाद आप स्क्रीन पे आ जाओगे जहां पे लिखा है चूज एन आईक्लाउड बैकअप। आपने बनाया था ना आईक्लाउड बैकअप, तो यहाँ से आप जो है वो बैकअप को कर सकते हो रिस्टोर। तो अपना बैकअप जो भी है वो चूज कर लो। अब यहाँ पे मैंने कैंसिल कर दिया था, लेकिन यहाँ पे मैं एक बैकअप सिलेक्ट कर देता हूँ जो मैंने पहले बना के रखा था किसी और फोन का। और यहाँ पे लिखा है make this your new iPhone, तो बस कंटिन्यू पे टैप करो। और यहाँ पे बोल रहा है आपको एक सिम कार्ड यूज करना है या फिर क्यूआर कोड से Esim सेटअप करना है, ट्रांसफर करना है नियर बाय iPhone से, तो इसको सेटअप लेटर इन सेटिंग्स पे टैप करके आगे बढ़ जाओ। ऑडियो रिकॉर्डिंग शेयर करना है एप्पल से तो नहीं, इमरजेंसी एसओएस ओके। और यहाँ पे आईक्लाउड से बैकअप यहाँ पे रिस्टोर हो रहा है मेरे फोन के ऊपर। और कुछ देर सब्र करने के बाद यहाँ पे फिर से हेलो वाली स्क्रीन आ जाएगी, स्वाइप अप कर लो और रिस्टोर कंप्लीटेड लिखा आएगा, मतलब आपका सारा डेटा रिस्टोर हो गया। अब वो चाहे Whatsapp हो या आपके फोटोज हो या कुछ और हो, सब कुछ जो है आपका आपके फोन में आ चुका है और आप बिंदास अपना फोन यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे सिनेरियो नंबर दो, आपके पास आपका iPhone है और आपने नया iPhone लेके आ गए, जैसे अभी मेरे पास है। अब ये मेरा जो iPhone है ये iPhone 14 प्रो मैक्स है, वन टेराबाइट वाला है। You have to make sure के जितने जीबी का आपने यहाँ पे स्पेस ऑक्यूपाई करके रखा है, जितने जीबी का iPhone है वो नहीं, उसके जितना स्पेस आपके नए iPhone में भी होना चाहिए। मालूम पड़ा तीन सौ जीबी इसमें यूज्ड है और नया iPhone मैंने टू फिफ्टी सिक्स जीबी का लेके आ गया, तो मेरा तो काम बनेगा नहीं। तो इसके लिए अपना पुराना iPhone भी वन टीबी वाला है तो नया भी मैंने वही लेके आ गया, मतलब सेफ रहने के लिए, कम ना पड़ जाए कहीं। अब यहाँ पे ये एक बेस्ट सिनेरियो होता है जहाँ पे पुराना iPhone भी आपके पास है और नया भी है। अब पुराने iPhone में मेरा Whatsapp है, कितने सारे एप्लीकेशन है, सब आप यहाँ पे देख सकते हैं, तीन सौ जीबी के ऊपर भरा हुआ है। अब नया iPhone जो है मेरा ये इसी पोजीशन में रहना चाहिए, मतलब मैंने बॉक्स में से निकाला और इसको सेटअप नहीं किया। अगर आपने जल्दबाजी के अंदर उसको सेटअप कर लिया है, यूज करने लग गए हो, तो उसमें जो फोटोज है वो कहीं और बैकअप ले लो और उसको रीसेट कर लो, इरेज करना है आपको पूरा। तो अगर आपने पहले सेटअप कर लिया है तो सेटिंग में चले जाओ और यहाँ पे जनरल में चले जाओ और सबसे नीचे चले जाओ और यहाँ पे आपको दिखेगा ट्रांसफर और रीसेट iPhone. अब यहाँ पे आपको बैकअप वगैरह नहीं बनाना है, ये नए iPhone की बात कर रहा हूँ मैं। अगर आपने सेटअप कर लिया तो फिर से समझा देता हूँ, erase all content and settings पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप कंटिन्यू पे टैप कर लो और अपने iPhone का पासकोड जो आपने सेट किया है वो एंटर कर लो। इसके बाद अपलोड होगा डेटा आपका आईक्लाउड पे, करने की जरूरत नहीं, स्किप बैकअप कर दो और अपने एप्पल आईडी का पासवर्ड एंटर कर लो। और यहाँ पे जैसे आप एप्पल आईडी का पासवर्ड डालेंगे, कुछ देर रुकने के बाद इरेज iPhone आएगा, इरेज iPhone पे टैप कर लो आप। अब आपका iPhone इरेज होना शुरू हो गया है। अगर ये पोजीशन में नहीं रहेगा तो वो बैकअप पूरा रिस्टोर यहाँ पे नहीं हो सकता और ट्रांसफर वाला शुरू ही नहीं होगा मेथड। तो आपको करना कैसे ये मेथड, और बहुत अच्छा मेथड है, बस स्वाइप अप करो अपने नए iPhone पे, पुराना iPhone आपको नजदीक में रखना है। अब पुराना iPhone जैसे ही नजदीक में है और यहाँ पे ये भी आपको मेक श्योर करना है कि इसका ब्लूटूथ, वाईफाई, एयरड्रॉप सब ऑन है, बहुत लोग ऑफ रखते हैं। यहाँ पे आपकी एप्पल आईडी दिखाएगा, कंटिन्यू पे टैप करो, नए iPhone में एक बहुत ही ब्यूटीफुल एनिमेशन आ जाएगा और पुराने iPhone में आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। तो बस इन दोनों को एक लाइन में रखो, पुराने iPhone से नए iPhone को स्कैन कर लो और यहाँ पे अब जो है आपके नए iPhone पे सारा कुछ आपको करना होता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीजें ऑटोमेटिक सेट होगी, लैंग्वेज सेट होगी, कंट्री रीजन भी खुद ही सेट हो गया। पुराने iPhone पे एक प्रॉम्प्ट आया है, उसको बस आपको चूज करना है कि आपके लिए iPhone है या आपके बच्चे के लिए। तो बच्चे का तो मैं 15 प्रो मैक्स देने वाला नहीं, तो मेरे लिए मैं सेटअप कर लेता हूँ। अब मुझे सारा कुछ जो है नए iPhone में ही करना है। अब यहाँ पे पुराने iPhone का पासकोड मुझे एंटर करना है इसमें। पासकोड एंटर करने के बाद यहाँ पे सेटिंग अप योर iPhone लिखा आएगा। अब यहाँ पे एक्टिवेट होगा फोन, फिर डेटा एंड प्राइवेसी वाली स्क्रीन आएगी, कंटिन्यू करो। फिर फेस आईडी सेटअप करने बोलेगा, आप सेटअप कर सकते हैं या फिर सेटअप लेटर कर सकते हैं। और यहाँ पे स्क्रीन पे आप आ जाएंगे। उसके बाद transfer data from iPhone 14 pro max. अब जो भी iPhone है बस दोनों को नियर बाय रखना है। एस्टिमेटेड टाइम यहाँ पे पच्चीस मिनट का बता रहा है, कंटिन्यू पे टैप कर दो। एप्पल आईडी सेटअप होगी आपकी। अब यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन वाला पेज आ गया, एग्री कर लो। और यहाँ पे फिर से वही ब्यूटीफुल स्क्रीन जहाँ पे iOS 17 का ये नया सेटअप स्क्रीन है वो आपके सामने होगा। अब ये स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी, make this your new iPhone. तो यहाँ पे आप क्या क्या ट्रांसफर कर रहे हैं वो सब आपको नजर आ रहा है। ऑलमोस्ट सारी चीजें आपकी ट्रांसफर हो रही है। आप कस्टमाइज करना चाहे तो कर सकते हैं। मैं कंटिन्यू पे टैप कर लेता हूँ। यहाँ पे बोलेगा ऑटोमेटिकली आपको अपडेट करना है आपके iPhone को, तो आपकी मर्जी है। मैं ओनली डाउनलोड पे रख देता हूँ। लोकेशन सर्विस को एनेबल कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे इमरजेंसी एसओएस वाली स्क्रीन आती है, मैं कंटिन्यू कर लेता हूँ। और यहाँ पे एक्चुअल प्रोसेस जो है शुरू हो गया। आप देखिए यहाँ पे कंप्लीट ट्रांसफर होगा डेटा पुराने iPhone से नए iPhone के ऊपर, और टाइम जो एस्टिमेटेड है वो भी थोड़ी देर के बाद बताएगा यहाँ पे। अब दोनों iPhones को ऐसे ही आप छोड़ दो, इसको काफी टाइम लग सकता है। अभी तीन सौ जीबी डेटा ट्रांसफर करना है तो बहुत जल्दी तो होगा नहीं, तो इनको बस इस तरीके से रख दो। वाईफाई की अब आपको जरूरत नहीं है, अब ये वायरलेस डेटा ट्रांसफर हो रहा है। बस मेक श्योर के इनकी जो बैटरी है वो चार्ज है पहले से, या फिर आप चार्जर लगा के रख सकते हैं दोनों को। अब यहाँ पे टाइम रिमेनिंग भी आ गया, 39 मिनट्स दिखा रहा है, बढ़ते जा रहा है, एक घंटा हो गया और भी बढ़ सकता है। तो इतने देर के बाद मैं आपको मिलता हूँ। तो गाइस फाइनली हमारा ट्रांसफर हो चुका है कंप्लीट, और ये सक्सेसफुली हुआ है या नहीं हुआ है चेक करते हैं। हमारे नए iPhone को अनलॉक करते हैं। नए वाले पे लिखा रहा है रजिस्टर कंप्लीट, पुराने वाले पे लिखा रहा है ट्रांसफर कंप्लीट। अब आ रही है इनको चेक करने की, तो दोनों पे कंटिन्यू पे टैप कर लो। पुराने iPhone पे आपको लिखा आएगा इरेज दिस iPhone या फिर नॉट नाउ. तो मैं अभी नॉट नाउ करता हूँ क्योंकि इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, आप भी मत करना। नॉट नाउ पे टैप कर दो, इसको वैसे ही रख दो। और यहाँ पे आपको नए iPhone में क्योंकि एक्शन बटन है तो वो सारी चीजें यहाँ पे बता रहा है। कंटिन्यू पे टैप करते हैं, देखिए एक्शन बटन को कस्टमाइज करने बोल रहा है, तो मैं अभी नहीं करूंगा, बाद में कर लूंगा। और ये आपको वेलकम कर रहा है टू योर न्यू iPhone. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे एप्लीकेशन जो है ये डाउनलोडिंग दिखा रहा है, वेटिंग दिखा रहा है, वेटिंग डाउनलोड। यहाँ पे मेरे नए फोन का नाम भी इसने 14 प्रो मैक्स रख दिया है और बता रहा है कि आप अपनी जब लोकेशन शेयर करते हो तो इस फोन की लोकेशन जानी चाहिए, तो ऐसी करेंगे। ऑब्वियसली नया फोन है हमारा, तो यूज पे टैप कर दो। और ये सारे जो ऐप्स है जो भी मेरे पुराने फोन में थे वो नए फोन में हूबहू आ चुके और डाउनलोड पे लग चुके अपने आप। और iPhone की सबसे बात यही होती है कि आप जब पुराने iPhone से नए iPhone पे जाते हो तो एग्जैक्ट क्लोन बन के वो आपके सामने आ जाता है। फोटो एल्बम में भी आप देख सकते हो एग्जैक्टली जो है सेम आपको सारी चीजें देखने यहाँ पे मिल जाएगी, कोई डिफरेंस यहाँ पे नहीं है, 19-20 का भी फर्क नहीं रहेगा। आपकी सारी सेटिंग्स, आपके रिंगटोन सब कुछ वैसा है। इनफैक्ट वॉलपेपर भी आप देखेंगे तो पुराना वाला ही लगा दिया इसने यहाँ पे। यहाँ पे मुझे अब ये प्रॉम्प्ट दे रहा है कि मैं अपनी एप्पल वॉच को क्या इसके साथ पेयर करना चाहता हूँ, अभी तक पेयर नहीं हुई है। देखिए एप्पल वॉच पे भी ये चीज आ चुकी है। और यहाँ पे एक चीज का आप लोग ध्यान रखना कि एप्पल वॉच मेरे याद दिखा रहा है pair watch with new iPhone और do you want to use this Apple Watch with iPhone 14 Pro Max. अब 14 प्रो मैक्स आप सोचेंगे पुराने फोन को बता रहे हैं, लेकिन नहीं, नए फोन को बता रहे हैं क्योंकि नाम भी कॉपी हो गया है। तो ओके पे टैप कर दो, वॉच को अपना काम करने दो और अपने नए फोन पे ट्राई अगेन पे टैप कर दो। तो इस तरीके से आप Esim के साथ साथ डेटा के साथ साथ सारी चीजें जो है पुराने iPhone से नए iPhone पे ट्रांसफर कर सकते हो। कॉल हिस्ट्री भी जो है exactly same to same transfer हो जाएगी आपकी, और Whatsapp भी आपका पूरा का पूरा ट्रांसफर हो जाएगा। बस इतना करना कि नए फोन में ही आप Whatsapp यूज करना, पुराने फोन का Whatsapp ओपन मत करना। एक बार जब आप श्योर हो जाएंगे तो पुराने फोन को इरेज कर देना। अब यहाँ पे पुराने फोन से नए फोन पे क्या Esim Transfer होगी? तो एयरटेल का Esim है मेरे पुराने फोन में, नए फोन में मोबाइल सर्विस में जाता हूँ, सेटअप मोबाइल सर्विस पे टैप करता हूँ और यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली एयरटेल ये ट्रांसफर सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन अगर आपका कैरियर सपोर्ट करता है तो आप ट्रांसफर कर पाएंगे Esim को। यहाँ पे ये ऑप्शन भी आपको देखने मिलता है, नया Esim आप सेटअप कर सकते हो क्यूआर कोड स्कैन करके या transfer from near by iPhone करते हो। देखिए यहाँ पे टैप करूंगा, यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप करूंगा, आपके सामने करके ट्राई कर लेते हैं। एक वेरिफिकेशन कोड आया, यहाँ से वहां पे डाल दूंगा और यहाँ पे लिखा आ रहा है your SIM is not supported, मतलब एयरटेल जो है इसको सपोर्ट नहीं करता। पुराने फोन से नए पे Esim ट्रांसफर इस तरीके से नहीं होता तो क्या करेंगे, नया Esim बना लेंगे हम लोग, क्योंकि Esim तो अपना ट्रांसफर करना ही है अपने को। तो पुराना फोन जिसके अंदर आपका Esim लगा हुआ है उसके मैसेजेस में जाओ और एक नया एसएमएस टाइप करना है आपको, सेंड किसको करना है, वन टू वन पे। ये एयरटेल के लिए है, जियो के लिए अलग मेथड होता है। और एसएमएस में लिखना क्या है, लिखना है आपको Esim, ई छोटा एस I am बड़ा और आगे अपना रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस लेकिन स्मॉल में। तो इमीडिएट आपको मैसेज आ जाएगा जहां पे आपको वन करके रिप्लाई करना है विद इन सिक्सटी सेकंड्स, अदरवाइज आपकी रिक्वेस्ट कैंसिल हो जाएगी। तो यहाँ पे अपनी रिक्वेस्ट प्लेस हो गई और रिकन्फर्म करने के लिए हमको कॉल करके कंफर्म करेंगे कि हमने Esim की रिक्वेस्ट डाली या नहीं डाली। और गाइस मैसेज भेजने के पंद्रह मिनट में ही मुझे कॉल आ गया एयरटेल से और कॉल पे मैंने जब कंफर्मेशन दिया उसके बाद मुझे उन्होंने इंस्टेंटली ईमेल पे क्यूआर कोड भेज दिया। जी अपने नए iPhone के सेटिंग में जाना है, मोबाइल सर्विस में क्लिक करना है सेटअप मोबाइल सर्विस पे, फिर टैप करना है अदर ऑप्शंस पे और यूज क्यूआर कोड करके यहाँ पे मुझे अपना स्कैनर ओपन कर लेना है फोन का और मेरे ईमेल में आया हुआ क्यूआर कोड जो है मुझे यहाँ से कर लेना है स्कैन। फिर हम एक्टिवेट Esim वाले पेज पे आ जाएंगे, यहाँ पे कंटिन्यू करना है। इसके बाद अब आ जाएंगे इस वाले पेज पे, एक्टिवेटिंग Esim लिखा आएगा और कंटिन्यू पे टैप कर दो। और अब आप अपना फोन नॉर्मली यूज कर सकते हैं। दो घंटे में आपके पुराने फोन का नेटवर्क चला जाएगा और नए फोन पे नेटवर्क उसके बाद आ जाएगा। और एक बात का ध्यान रखना, जब नया Esim सेटअप करते हो तो चौबीस घंटे तक आपके इस नए फोन पे इनकमिंग आउटगोइंग मैसेजेस बंद रहते हैं आपकी पर्सनल सेफ्टी के लिए। चलिए अब Android का मेथड बताता हूं मैं आपको।
ओके गाइस, तो अब हमारे Android फोन से हमारे iPhone के ऊपर जो है पूरा डेटा ट्रांसफर करने वाले हैं, इंक्लूडिंग WhatsApp चैट बैकअप जो कि बनता है गूगल ड्राइव पे ऑब्वियसली। और ये सब जो है फ्री मेथड के जरिए से मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले इनका WhatsApp दिखा देता हूँ। ये मेरे फ्रेंड का फोन है जो मेरे साथ काम करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका जो है पूरा WhatsApp का चैट यहाँ पे मौजूद है। सब चीजें होंगी ऑब्वियसली, गैलरी है, फोटोज है, वीडियोज है और कॉल लॉग्स है, सब कुछ है। मैसेजेस भी यहाँ पे आ रहे हैं, सिम कार्ड भी इसमें लगा हुआ है। अब यहाँ पे आपको दो चीजों का ध्यान रखना है। एक तो चार्जिंग होनी चाहिए दोनों फोन के अंदर अच्छी खासी। अगर बैटरी बैकअप अच्छा नहीं, पुराना फोन है तो चार्जर यहाँ पे कनेक्ट कर लो। वायरलेस डेटा ट्रांसफर है लेकिन वायर से आप चार्जिंग तो कनेक्ट कर ही सकते, कोई इशू नहीं है। आपका iPhone जो है वो इस कंडीशन में होना चाहिए जैसे बॉक्स से बाहर आया हो। अगर इस कंडीशन में नहीं है यानी रीसेट नहीं है तो आपको रीसेट करना है कैसे, सेटिंग्स में जाओ, जनरल में जाओ, रीसेट iPhone में जाओ और erase all content and setting कर लो। आपका सारा डेटा उड़ जाएगा, लेकिन फिर आप प्रॉपरली आपका Android से iPhone पे ट्रांसफर कर सकते हैं। ये कब होता है, जल्दबाजी में आपने iPhone सेटअप कर लिया होगा बॉक्स से निकाल के, तो ये चीज आपको करनी पड़ेगी। और मेक श्योर कि आपका Android फोन जो है ये भी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट पे अपडेटेड है। अब यहाँ पे अपने iPhone पे आप लैंग्वेज सिलेक्ट कर लो इंग्लिश और कंट्री रीजन सिलेक्ट कर लो। तो यहाँ पे हम इंडिया सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद सेटअप मैन्युअली पे आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपना जो वाईफाई है घर का, ऑफिस का, उससे अपने फोन को कनेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे थोड़ा सब्र रखिए, पांच से दस मिनट का टाइम लग सकता है आपका iPhone एक्टिवेट होने के लिए। पुराना हो या नया हो, इतना टाइम तो लगता ही है उसके लिए। जब तक आपका iPhone एक्टिवेट होता है आपको जाना है आपके Android फोन के गूगल प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पे आपको सर्च करना है move to iOS। ये एप्लीकेशन एप्पल का ही एप्लीकेशन है और यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। मैंने ऑलरेडी कर लिया है तो ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पे एग्री कर लेता हूँ जो इनकी प्राइवेसी पॉलिसी है उसको, फिर कंटिन्यू पे टैप कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पे कर लेता हूँ एग्री। अब यहाँ पे डोंट सेंड पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे बस इस पेज पे हम रहेंगे। यहाँ पे आके देखते हैं iPhone के ऊपर तो आता है डेटा एंड प्राइवेसी कंटिन्यू कर लो, सेटअप लेटर कर लो, फेस आईडी अभी कुछ काम नहीं है। पासकोड ऑप्शंस के अंदर आप जो है डोंट यूज पासकोड पे क्लिक कर सकते हैं और फिर अगेन डोंट यूज पासकोड, क्योंकि अभी हमको इसकी जरूरत नहीं है, बाद में हम सेटअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस देखने मिलेंगे जहाँ पे आपको चूज करना है मूव डेटा फ्रॉम Android. तो यहाँ पे इस पे क्लिक कर लीजिए, ये बोलेगा आपको move to iOS डाउनलोड करने के लिए, जो हम पहले कर चुके हैं। इसके बाद कंटिन्यू पे टैप कर लीजिए, यहाँ पे एक कोड दिखाएगा आपको, तो यहाँ पे करना है एंटर। कोड एंटर करने के बाद यहाँ पे आपका जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये बोलेगा कनेक्ट, तो यहाँ पे कनेक्ट पे टैप कर लीजिए, दोनों डिवाइस कनेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे iPhone पे प्रिपेयरिंग लिखा आएगा, Android पे ऑथेंटिकेटिंग लिखा आएगा। अब यहाँ पे देखिए डेटा ट्रांसफर के अंदर आपको मल्टीपल ऑप्शंस देखने मिलेंगे, तो जो जो आपको ट्रांसफर करना है वो वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पे मैसेजेस है, हम इसको जो है अलाउ कर देते, परमिशन देते हैं। उसके बाद कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन आ रहा है, तो कॉन्टैक्ट्स को भी आपको परमिशन देनी होगी। उसके बाद कैलेंडर का ऑप्शन है, इसको भी परमिशन दे दी, क्योंकि ये move to iOS जो ऐप है इसको परमिशन चाहिए सब चीज की। उसके बाद आपका गूगल अकाउंट है, उसके बाद आपकी फोटो लाइब्रेरी है, इसको भी परमिशन देना होगा। फिर आपके डिस्प्ले सेटिंग अगर आपको ट्रांसफर करने तो वो भी कर सकते हैं, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स भी हो जाएगी और साथ ही आपका Whatsapp का सारा डेटा भी यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा। तो मूव चैट्स टू iOS लिखा है। अब यहाँ पे ये जो Whatsapp का फीचर है ये सभी फोन्स पे काम नहीं करेगा, क्योंकि आपका फोन अगर पुराने सॉफ्टवेयर वर्जन पे चल रहा है तो ये काम नहीं करेगा। एक्चुअली मेरे दोस्त का जो फोन था ये वीवो वाला फोन था और इसके अंदर जब आप देखेंगे यही स्क्रीन के ऊपर तो यहाँ पे आपको Whatsapp का बैकअप का ट्रांसफर का ऑप्शन नहीं आता, तो इसलिए मैंने ये सैमसंग का मेरे पास एक फोन था उसमें मैंने उनका डेटा ट्रांसफर किया, उसके बाद मैं iOS पे डेटा ट्रांसफर कर रहा हूँ। तो पुराने Android वर्जन पे काम नहीं करता है। अब यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर लीजिए। अभी आपके चार्ज जो है रेडी करेगा और यहाँ पे प्रिपेयरिंग लिखा आएगा। यहाँ पे जो है दो से तीन मिनट लगे और ये प्रिपेयर हो चुका है। अब नेक्स्ट पे टैप कर लेना है आपको। अब यहाँ पे और जो कुछ यहाँ पे दिया हुआ है वो चूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एड फाइल्स। अब एड फाइल्स का जो ऑप्शन है आपको इसके अंदर इनके फोन के अंदर कुछ और फोल्डर्स है उसको भी आप सिलेक्ट कर सकते हो यहाँ से। अब आपको बस यहाँ पे टैप करना है कंटिन्यू पे। अब कंटिन्यू पे टैप करने के बाद यहाँ पे आपका जो डेटा ट्रांसफर है वो शुरू हो जाएगा और यहाँ पे कैलकुलेट हो रहा है टाइम, अभी टाइम भी बताएगा आपको कितना लगने वाला है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप एस्टिमेटेड टाइम रिमेनिंग दिखा रहा है एक घंटा और पंद्रह minute, one hour fifteen minutes approximately. और यहाँ पे ये भी लिखा है कि दोनों डिवाइस ऑन होने चाहिए एंड कनेक्टेड टू पावर, लेकिन कनेक्टेड टू पावर तब जब इसकी बैटरी बहुत कम है। लेकिन to be on the safe side अगर आपको लगता है कि एक घंटे के अंदर इसकी बैटरी डेड हो जाएगी तो आप इन दोनों को चार्जिंग केबल से कनेक्ट कर सकते हैं। ओके गाइस, तो पूरे एक घंटे लग गए, घंटा पांच मिनट कुछ, और यहाँ पे ट्रांसफर हो चुका है कंप्लीट। अब Android फोन पे देखेंगे आप तो रिसाइकल योर Android डिवाइस लिखा है और बोल रहा है कि एप्पल स्टोर पे जाके फ्री में रिसाइकल कर सकते हो, मतलब फ्री में एप्पल को दे सकते हो अपना Android डिवाइस ताकि वो उसको बेचे या उसके पार्ट्स निकाल के जो कुछ करना है उनको करे। यहाँ पे डन पे टैप कर देते और यहाँ पे कंटिन्यू सेटिंग अप iPhone लिखा है तो इस पे टैप कर लेते हैं। अब यहाँ पे अपना एप्पल आईडी आप बना सकते हो, नया iPhone लिया है तो आपके पास जो है तीन एप्पल आईडी बनाने का चांस होता है। अगर हमने यूज लिया है तो फिर आप जो है अगर किसी ने एक दो बना चुके तो एक रहेगा, या तीनों बना चुके हैं तो फिर आपको जो है किसी और की हेल्प लेना पड़ेगा एप्पल आईडी बनाने के लिए। एनीवेज इसको हम बाद में करते हैं, तो यहाँ पे फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करते हैं और सेटअप लेटर कर लेते हैं और डोंट यूज पे क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे एग्री पे टैप कर लेता हूँ, यहाँ पे फिर कंटिन्यू पे टैप कर लेते हैं, नॉट नाउ, और जो कुछ दिखा रहा है वो बस करते जाइए नेक्स्ट नेक्स्ट। और यहाँ पे हमारा iPhone जो है ये सेटअप हो चुका है। स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पे सारा डेटा जो है हमारे Android फोन का हमारे iPhone पे हो चुका है ट्रांसफर। कुछ चीजें ऐसी है जो यहाँ पे अब डाउनलोड हो रही है बैकग्राउंड में। अब यहाँ पे देख लेते सबसे पहले हमारे कॉन्टैक्ट्स आएंगे नहीं, तो यहाँ पे हमारे सारे कॉन्टैक्ट्स जो है वो आ चुके हैं, तो ये सब चीज आ गई है। अब यहाँ पे फोटोज चेक कर लेते हैं तो फोटोज भी हमारे जो है जितने भी थे इनके फोन में वो सारे आ चुके हैं। अब यहाँ पे बच गया हमारा Whatsapp. तो Whatsapp देखिए किस तरीके से आपको नजर आ रहा है। तो Whatsapp इस तरीके से इसलिए नजर आ रहा है क्योंकि अभी हमने साइन इन नहीं किया है। साइन करके हमको इसको ऐप स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने इनकी एप्पल आईडी सेटअप कर दी है। अब यहाँ पे हमारा Whatsapp जो है वो भी जाकर ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लिया। Whatsapp को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे अपना नंबर एंटर कर लेते हैं। अब यहाँ पे अपना फोन नंबर एंटर करने के बाद और यहाँ पे जो पुराना फोन है उसी में सिम कार्ड में रखा हुआ है, आप चाहे तो सिम कार्ड भी यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैंने वेरीफाई किया, जो ओटीपी आता है Whatsapp का, अगर इसमें होता तो वो रीड करके एंटर नहीं करना पड़ता, मैनुअली करना पड़ा। तो यहाँ पे मूव चैट फ्रॉम Android वाला ऑप्शन आ गया। ये ऐसा जनरली आता नहीं है क्योंकि हमने ये move to iOS वाला सिस्टम किया है, पूरा प्रोसीजर फॉलो किया है, तो ये यहाँ पे आ गया। तो स्टार्ट पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे बोलेगा आपको परमिशन नीडेड है तो स्टार्ट पे क्लिक कर लो। इसके बाद अगर यहाँ पे आप डोंट रिपोर्ट करेंगे अभी तो आगे नहीं कर पाएंगे। तो ये सारी परमिशन आपको देखनी है, जैसे allow access to all photos, और यहाँ पे आपका सारा डेटा जो है Android वाला वो Whatsapp का यहाँ पे आपके iPhone पे हो रहा है ट्रांसफर। फिर आप आ जाओगे इस वाली स्क्रीन पे जहाँ पे लिखा आएगा chat history move to iPhone. फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर लो, यहाँ पे अपना नाम एंटर कर लो, डन पे टैप कर लो और यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनकी पूरी Whatsapp की चैट हिस्ट्री जो है इनके Android फोन की यहाँ पे इनके iPhone पे आ चुकी है सक्सेसफुली। तो गाइस इस तरीके से आप कंप्लीट डेटा ट्रांसफर कर सकते हो अपने पुराने iPhone से नए iPhone पे, जैसे मैंने कर लिया, या फिर अपने पुराने Android फ़ोन से अपने नए iPhone पे, जैसे मैंने आपको बता दिया। तो आपको कैसा लगा ये वाला वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। क्या आपका ये जो मेथड से डेटा ट्रांसफर है ये सक्सेसफुल हुआ या नहीं, आपको कुछ मदद मिली या नहीं, जो भी आप सोचते हैं इसके बारे में मुझे कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.